हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे जीके और साइंस के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगे, इसलिए आपको वीडियो पूरा देखना है और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर आपको लाइव चैट में कमेंट करना है। ये होगी आपकी चौथी क्लास। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह कब शुरू किया था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में सत्याग्रह कब शुरू किया था? When did Mahatma Gandhi start Satyagraha in South Africa? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1906 में। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह की शुरुआत अफ्रीका में कब की थी? 1906 में। और जो ये सत्याग्रह था, ये जो आंदोलन था, इसी आंदोलन में जो है ये जो सत्याग्रह शब्द है इसकी उत्पत्ति हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत का मुख्य न्यायाधीश किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। The chief justice of India is appointed by. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति द्वारा। भारत में विधान परिषद वाले राज्यों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में विधान परिषद वाले राज्यों की संख्या कितनी है? How many states have legislative council in India? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। विधान परिषद वाले राज्य। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, छः। और ये कौन-कौन से राज्य हैं? पहला राज्य है आंध्र प्रदेश, ठीक है, उसके बाद है आपका तेलंगाना, तेलंगाना, कर्नाटक, कर्नाटक, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र और बिहार व यूपी। ये छह राज्य आपके, ये छह राज्य हैं, ठीक है, जिनमें क्या है, विधान परिषद है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेदों की संख्या कितनी है? How many Vedas are there? ये सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चार। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है, सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद, ऋग्वेद। अगला क्वेश्चन है, ईडन गार्डन मैदान किस शहर में स्थित है? In which city is the Garden of Eden located? Eden Garden जो ग्राउंड है वो कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, जामिनी राय, सतीश गुजराल और एम एफ हुसैन यह सभी प्रसिद्ध हैं। ये किस लिए प्रसिद्ध हैं? Jamini Roy, Satish Gujral, M F Husain are famous. इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चित्रकार। ये क्या है? प्रसिद्ध चित्रकार हैं। अगला क्वेश्चन है, यूरोपियन यूनियन की मुद्रा क्या है? What is the currency of European Union? यूरोपीय जो संघ है उसकी मुद्रा क्या है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इनमें से कोई नहीं है। इसका राइट आंसर होगा आपका यूरो। इसकी जो मुद्रा है वो क्या है? यूरो है। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। यूरोपियन यानी यूरो इसके आगे है और यहाँ पे भी क्या है? यूरो। तो ऐसा आप इसको याद कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, संसार के सात अजूबों में से गीजा का ग्रेट पिरामिड कहाँ स्थित है? Where is the Great Pyramid of Giza among the seven wonders of the world located? जल्दी से अपना आंसर बताइए। संसार के जो सात अजूबे हैं उनमें से जो गीजा का ग्रेट पिरामिड है वो कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, मिस्र यानी इजिप्ट में। करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने कौन से आंदोलन में दिया था? Do or die slogan was given by Mahatma Gandhi during which movement? जल्दी से बताइए, करो या मरो का जो नारा था वो कौन से आंदोलन में दिया गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारत छोड़ो आंदोलन में, क्विट इंडिया मूवमेंट में। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था। ये हुआ था आपका 8 अगस्त 1942 को। 8 अगस्त, अगस्त 1942 को यह आंदोलन हुआ था। ठीक है, कौन सा? भारत छोड़ो आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका बनता है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? Where is Dachigam national park? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जम्मू और कश्मीर में। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इनमें से दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which of the following is the longest river in the world? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नील नदी। कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? Which metal is found in liquid state? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पारा। पारा किसमें पाई जाती है? द्रव अवस्था में। अगला क्वेश्चन है, भारत के देशवासी जिन्होंने पहली बार पश्चिमी पहनावे को अपनाया था। The countryman of India who first adopted western clothing. Bharat के दे, भारत के देशवासी जिन्होंने पहली बार वेस्टर्न क्लोथिंग को अपनाया था। जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पारसी। इन्होंने जो है पहले, पहली बार पश्चिमी पहनावों को अपनाया था। अगला क्वेश्चन है, पुलकेशिन टू किस वंश का प्रसिद्ध शासक था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुलकेशिन टू किस वंश का शासक था? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, चालुक्य वंश का। राणा प्रताप सागर बांध का संबंध है। जल्दी से अपना आंसर बताइए, राणा प्रताप सागर बांध का संबंध किससे है? Rana Pratap Sagar dam is related to. इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, जल विद्युत ऊर्जा से, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि ये कौन से कौन से राज्य की परियोजना है, ठीक है, कौन से राज्य में है ये आपका आपका है ये हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, और कौन सी नदी पर है? ब्यास नदी पर। राणा प्रताप सागर बांध कौन सी नदी पर है? ब्यास नदी पर, और कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। पौधों में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? अब यहाँ से साइंस के क्वेश्चन शुरू हैं। पौधों में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? Green colour in plants is due to the presence of, इसका राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर बी, क्लोरोफिल के कारण। मानव शरीर में हड्डियों की संख्या होती है। मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? How many bones are in the human body. इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, 206। हमारे पेट में कौन सा एसिड होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। Which acid is present in our stomach. इसका राइट आंसर आपका होगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अगला क्वेश्चन है, पौधे दिन के समय कौन सी गैस अंदर लेते हैं? तो ये सभी को पता होगा कौन सी गैस लेते हैं, option number C, C O two यानी कार्बन डाइऑक्साइड। हाइड्रोजन परऑक्साइड का सही सूत्र क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। हाइड्रोजन परऑक्साइड का सही सूत्र क्या है? What is the current correct formula for hydrogen peroxide. इसका राइट आंसर आपका होगा option number A, H two O two, H two O two, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में व्याप्त समस्त प्रकार की ऊर्जाओं का चरम उद्गम है।
The ultimate source of all kinds of energies prevailing in the universe. जल्दी से इसका आंसर बताइए। जितनी भी जो ऊर्जाएं हैं ब्रह्मांड में, ठीक है, उनका जो मुख्य स्रोत है वो क्या है? इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तारे। चलिए अगला क्वेश्चन है, हीलियम एक गैस है। कैसी गैस है हीलियम? हीलियम एक अक्रिय गैस है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी निष्क्रिय गैस या अक्रिय गैस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उर्वरकों में सर्वाधिक पाया जाने वाले ना-, नाइट्रोजन पदार्थ हैं। सर्वाधिक पाया जाने वाला नाइट्रोजन पदार्थ है। The most abundant in nitrogenous substance in fertilizers is. जल्दी से आंसर बताइए। नाइट्रोजनी पदार्थ सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यूरिया। अगला क्वेश्चन है, दबाव का एसआई मात्रक क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। The SI unit of pressure is, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पास्कल। दबाव का एसआई मात्रक क्या है? पास्कल। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? Which disease is caused by deficiency of vitamin A? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, रतौंधी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनाज है? Which of the following is a cereal? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गेहूं। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में यूरिया कहाँ तैयार होता है? Where is urea produced in human body? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मानव शरीर में यूरिया कहाँ प्रोड्यूस्ड होता है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, यकृत में, ठीक है, लीवर में। अगला क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सूर्य से। फाइलेरिया बीमारी किसके कारण होती है? What causes filarial disease? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विषाणु से। रक्त क्या है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। What is blood? रक्त एक क्या है? ऑप्शन नंबर सी, ऊतक है, ठीक है, टिश्यू, टिश्यू है। चलिए, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चलिए, साइनिंग आउट।